दोस्तों, आज हम बना रहे हैं ताज़े हरे मटर की फीलिंग वाली पराठा, जो कि आप देख पा रहे हैं कितना बढ़िया से फूल रहा है। खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है यह पराठा, एकदम करारी क्रिस्पी ये पराठा बनके तैयार हुई है और बहुत ही बढ़िया खाने में स्वादिष्ट बनती है। बनाना कैसे है, चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो इसके लिए हमें पहले मटर चाहिए, ताज़ा हरा मटर ले लीजिएगा। गैस के ऊपर कढ़ाई डाल दिए हैं और गैस ऑन है। एक चम्मच तेल हम गर्म होने के लिए कढ़ाई में डाल दिए। तेल गरम होते ही उसमें हम मटर डाल देंगे, थोड़े से लहसुन की कलियाँ डाल देंगे और हरी मिर्च डाल देंगे और ये सबको हम तीन से चार मिनट के लिए भून लेंगे। आप लहसुन अगर नहीं खाते हैं तो स्किप कर दीजिएगा, सिर्फ मटर और मिर्ची को भून लीजिएगा। तो इस तरीके से तीन से चार मिनट भूनने के बाद मटर सॉफ्ट हो जाता है और मटर फूटने भी लगता है। तो जब मटर फूटने लगे फिर आप गैस बंद कर दीजिए और मटर को ठंडा होने दीजिएगा। तो अभी आप देख पा रहे हैं मटर के ऊपर थोड़ा सा कलर भी आ गया है और मटर फूटने भी लगा है। तो अब मैं गैस बंद कर देती हूँ और इसको ठंडा होने देती हूँ। ठंडा होने के बाद हम इसे मिक्सी के जार में डाल लिए हैं और अब हम इसे ग्राइंड कर लेते हैं। तो इस तरीके से जब आप मटर को भून के पीसेंगे तो ये दरदरा पीसता है, एकदम फाइन पेस्ट इसका नहीं बनेगा। तो अब हम फिर से गैस पे कढ़ाई डाल दिए हैं और अब हम इसमें फिर से एक चम्मच जितना तेल डाल दिए हैं, थोड़ा सा जीरा डाल दिए हैं। जीरा जैसे ही चटक जाएगा इसमें हम एक बारीक कटा हुआ प्याज डाल देंगे और प्याज को हम थोड़ी देर के लिए भून लेते हैं। प्याज हमारा भून रहा है तो इसी के साथ हम बारीक कटा हुआ अदरक भी डाल देते हैं, क्योंकि हम मटर में लहसुन और मिर्च डाल के भुने थे, अदरक नहीं डाले थे। तो अभी हम अदरक भी डाल दिए हैं और प्याज और अदरक को थोड़ी देर भूनने के बाद अब हम इसमें एक चम्मच बेसन डाल रहे हैं। बेसन ये कच्चा है इसलिए मैं प्याज के साथ बेसन को भून लेती हूँ। अगर आप बेसन भुना हुआ डाल रहे हैं तो भूनने की ज़रूरत नहीं है। मैं कच्चा बेसन ली थी तो इसलिए प्याज के साथ एक से दो मिनट के लिए बेसन को भी भून ली। तो अभी हमारा बेसन भी भून गया है। तो अब हम इसमें थोड़े से सूखे मसाले डालेंगे। तो थोड़ा सा मैं लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा चाट मसाला, गरम मसाला इसमें डाल ली और बेसन के साथ इसको हम अच्छे से मिला लेंगे। गैस का फ्लेम अभी हम कम कर दिए हैं और बेसन में हम मसाले को अच्छे से मिला लिए हैं। इसके बाद हम पीस के जो मटर रखे थे उसको भी डाल देंगे और इसी मसाले में हम मटर को अच्छे से मिला लेते हैं। मटर हमारा पहले से ही भुना हुआ है तो इसे हमें ज़्यादा भूनने की ज़रूरत नहीं है, बस हम मसाले में अच्छे से मटर को मिला लेंगे। और गैस का फ्लेम अभी कम करके ही रखे हुए हैं, थोड़ा सा मीडियम कर देते हैं, बढ़ा देते हैं गैस के फ्लेम को और थोड़ी देर हम इसको मसाले के साथ मटर को मिला लेंगे। उसके बाद इसमें हम स्वाद अनुसार नमक डाल देते हैं और धनिया पत्ता डाल देते हैं। एक बार फिर से मिला लेंगे। अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देते हैं और ये जो फीलिंग तैयार किए हैं इसको अभी हम ठंडा होने देते हैं।
तो जब तक ये फीलिंग ठंडा हो रहा है तब तक हम आटा गूँथ लेते हैं। तो एक कटोरी आटा ले लिए हैं, इसमें हम थोड़ा सा नमक डाल लेंगे और एक चम्मच जितना तेल डाल लेंगे। इसको हम एक बार अच्छे से मिला लेते हैं और अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए आटा गूँथ लेंगे। तो आटा को हम एकदम बढ़िया से सॉफ्ट गूँथेंगे क्योंकि हम पराठे में फिलिंग करने वाले हैं। तो आटा हमारा सॉफ्ट रहेगा तो पराठा फटेगा नहीं, कितना भी आप उसे पतला बेलिएगा लेकिन पराठा नहीं फटेगा जब आटा आपका बहुत बढ़िया से गूँथा हुआ रहेगा और एकदम सॉफ्ट रहेगा। तो, तो ये देखिए आटा को मैं बढ़िया से गूँथ ली, एकदम सॉफ्ट आटा गूँथ के मैं तैयार कर ली। तो अब हम इसके छोटे-छोटे लोई काट लेते हैं, छोटा या बड़ा आपको जिस हिसाब से पराठा बनाना हो उस हिसाब से लोई काट लीजिएगा। तो मैं रोटी का लोई जैसा मैं इसका भी लोई काट ली और ये फीलिंग भी ठंडा हो गया है। एक बार हाथ से फीलिंग को मिला लेंगे और एक लोई को हथेली पे घुमा के चिकना कर लेंगे। थोड़ा सा सूखा आटा इसके ऊपर लगा लेंगे और इस तरीके से ये लोई को हम कटोरी का शेप दे देंगे। इसमें हम दो तीन चम्मच फीलिंग डाल लेते हैं। तो जितना आपको इसमें पराठे में फीलिंग पसंद हो उस हिसाब से आप भर सकते हैं। ऐसे भी कोई भी पराठा बनाइए उसमें फीलिंग ज़्यादा रहती है तो खाने में बहुत अच्छा लगता है। तो इस तरीके से जैसे हम कचौड़ी भरते हैं उसी तरीके से इसको भी भर लेंगे और इस तरीके से दबा के थोड़ा सा इसको चपटा कर लेंगे। सूखा आटा हम लगाएंगे इसके ऊपर और हथेली से थोड़ा सा इसको बढ़ा लेते हैं। फिर अब हम इसको बेलना स्टार्ट करेंगे। तो इस तरीके से जब आप मटर का पराठा बनाएंगे तो आपको बेलने में कोई परेशानी नहीं होगी और बहुत अच्छे से ये बेल जाता है, बिल्कुल भी चिपकता नहीं है, फटता नहीं है और एकदम बढ़िया से ये बेल के तैयार हो जाता है। आप देख पा रहे हैं मैं कितना बढ़िया से इसको एकदम पतला बेल के तैयार कर ली। तो ये पतला भी बेल जाएगा, आपको बिल्कुल भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है कि ये फटेगा, बहुत अच्छे से ये बेल जाता है। तवा मैं गर्म होने के लिए रख दी थी, तवे के ऊपर मैं पराठा डाल दी और एक साइड से जब ये थोड़ा सा सिक जाए फिर आप इसे पलट दीजिए। दूसरे साइड से भी थोड़ा सा सिक जाए तो इसके ऊपर तेल या घी या बटर आपको जो पसंद हो वो लगा लीजिए और पलट दीजिए। और ये देखिए जैसे ही इसके ऊपर मैं एक तरफ तेल लगा ये अच्छे से फूल गया। तो इसके ऊपर हम दोनों साइड से उलटते पलटते हुए तेल लगा लेंगे और बढ़िया से क्रिस्पी होने तक इसे हम उलट पलट के अच्छे से सेक लेते हैं। और ये देखिए बढ़िया से हमारा पराठा सीख गया है, एकदम फूला फूला मटर का पराठा बना है, ऊपर से एकदम करारी और क्रिस्पी और बढ़िया सी मसालेदार चटपटी पराठा बनके तैयार हुआ है। सारे पराठे को हम इसी तरीके से सेक लेंगे और सारा पराठा एकदम बढ़िया से फूलेगा जब आप इस तरीके से फीलिंग बनाएंगे। तो फीलिंग में मैं थोड़ा सा बेसन डाली थी, आप चाहे तो आलू भी एक डाल सकते हैं। बेसन या आलू मटर में बाइंडिंग के लिए डाला जाता है, तो ऐसे मैं बेसन ही डाल के ज़्यादातर बनाती हूँ क्योंकि बेसन का टेस्ट अलग से नहीं आता है।
पर उसमें बाइंडिंग के लिए अगर आप आलू डालेंगे तो आलू का टेस्ट आ जाएगा, तो मटर के पराठे में आलू का भी टेस्ट आ जाएगा। तो इसलिए अगर आपको पसंद हो तो आलू भी डाल सकते हैं, नहीं तो बेसन डाल के बनाइएगा तो मटर का जो पराठा है सिर्फ मटर का ही पराठा लगेगा, आलू मटर का पराठा नहीं लगेगा। तो ये देखिए इस तरीके से मैं सारे पराठे को सेक रही हूँ और सारा पराठा हमारा बढ़िया से फूल रहा है। तो इसी तरीके से हम सारे पराठे को सेक लेते हैं। आप इस पराठा को सब्जी के साथ, दही के साथ, अचार के साथ, किसी भी चीज़ के साथ सर्व कर सकते हैं या इसे सूखा भी खाएंगे तो बहुत बढ़िया टेस्टी और एकदम चटपटी सी ये पराठा बनके तैयार होती है। वीडियो कैसा लगा कमेंट करिएगा, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। और ये देखिए कितना सॉफ्ट हमारा पराठा बना है। जब आप इसे गरम खाएंगे तो करारा क्रिस्पी रहेगा और ठंडा होने के बाद ये सॉफ्ट हो जाता है। मैं आपको तोड़ के दिखा रही हूँ, ये देखिए कितना बढ़िया से हमारा पराठा फूला है। आप लोग भी इस तरीके से एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, आप सभी को यह बहुत पसंद आएगा।